वेलकम ऑल फ्रेंड्स, एक और ब्रांड न्यू वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को कुछ sports trading का ऐसा एक स्ट्रेटजी बताने वाला हूं। इसे आप लोग टिप समझिए, आप लोग ट्रिक समझिए, आप लोग स्ट्रेटजी समझिए, जो समझना है समझ लीजिए। बट इस वीडियो के थ्रू आप लोगों की जो नॉलेज की लेवल होने वाली है उससे आप लोगों को 100% profit आएगा ही आएगा, ये मैं गारंटी लेता हूं। अगर आप इस वीडियो को आखिरी तक रिलीजियसली फॉलो करते हो और अगर समझ जाते हो। मैं सिखाऊंगा आप लोगों को कि टेक्निकल बातें पहले, फिर मैं उसके प्रूफ्स दिखाऊंगा, फिर उसके एप्लीकेशंस दिखाऊंगा, कहाँ पे करना है नहीं करना है, सारे चीज़ें मैं बताऊंगा। हो सके तो एक कॉपी पेन लेके बैठ जाइए, ज़्यादा लंबा नहीं होगा वीडियो। अगर लंबा होता भी है तो समझ लीजिए कि मैं आपके लिए बना रहा हूँ, आपके लिए मेहनत कर रहा हूँ, मेरे खुद के लिए नहीं। आधा घंटा, एक घंटा, चार घंटा भी अगर लगता है तो खड़े होके मैं वीडियो बना रहा हूँ, आप एसी के नीचे बैठ के वीडियो देख रहे होंगे अपने फ़ोन में। अब इस वीडियो का, इस वीडियो का मतलब क्या है? मैंने दो साल पहले, लगभग डेढ़ साल पहले, आज के दिन से लगभग डेढ़ साल पहले मैंने जब YouTube पे पहला वीडियो बनाया था, उस वीडियो में लाखों व्यूज़ आए थे और उस वीडियो में मैंने एक चीज़ का वादा किया था कि मैं आप लोगों को स्पोर्ट्स में ट्रेड करना सिखाऊंगा। sports trading क्या होता है मैं आप लोगों को सिखाऊंगा, कैसे आप लोग sports betting को स्टॉक मार्केट के साथ जोड़ सकते हो, कैसे आप एनालिटिक्स और स्टैट्स के थ्रू स्पोर्ट्स में ट्रेड कर सकते हो, मैं वो चीज़ आप लोगों को सिखाऊंगा। और कभी फुर्सत मिली नहीं इस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाने का, आज मैं बना रहा हूँ और मुझे नहीं लगता कि अब तक किसी ने ऐसा वीडियो बनाया होगा। अब वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को एक चीज़ बता देता हूँ, आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट बात है ये, ठीक है। दुनिया में, दुनिया में कितने तरह के लोग होते हैं? दुनिया में एक होते हैं समझदार बंदे, ठीक है, उसे हम लोग कहते हैं एजुकेटेड, ठीक है। ऐसी बात नहीं है कि मैं आप लोगों को अनपढ़ बोल रहा हूँ, ठीक है, ऐसा मत समझिए आप लोग। एजुकेटेड मैं कैटेगराइज कर रहा हूँ लोगों को समझ के बेसिस पे। एक होता है एजुकेटेड, दूसरा होता है नॉन एजुकेटेड, ठीक है, हाँ भाई ठीक है। तीसरा क्या होता है? तीसरा होता है आधा समझने वाला, हाफ एजुकेटेड।
जो कि ना तो पूरे तौर पे समझदार है, ना ही ना समझ है, बीच में है, नॉन एजुकेटेड। मेरे जितने भी व्यूअर्स हैं, मैं माफ़ी चाहूँगा, लेकिन मैं सच बोल रहा हूँ, टेन परसेंट लोग हैं जो कि समझदार है। मेरे दो चार वीडियो के बाद देखने के बाद उन लोगों को समझ आ गया, ठीक है। कुछ बंदे होते हैं नॉन एजुकेटेड, ना समझ, ये भी टेन परसेंट ही है, जिनके लिए मैं दो सौ वीडियोस भी बना दूं फिर भी कम पड़ जाएगा। ऑलराइट, एट्टी परसेंट से ज़्यादा बंदे होते हैं आधा समझने वाले। आधा समझने वाले बंदे होते हैं सबसे खतरनाक। अगर आप ना समझ भी होते हो ना, मेरे हिसाब से फर्स्ट रैंक जाता है एजुकेटेड को, सेकंड जाता है नॉन एजुकेटेड को, और सबसे लास्ट वाला रैंक मैं देता हूं आधा समझने वालों को। बताता हूं क्यों। अगर आप समझदार बंदे हो, आपको समझ है, आप कोई भी काम करते हो समझ के करते हो, आपका profit होएगा ही होएगा। आज ना हो कल होएगा, कल ना हो परसों होएगा, लेकिन होएगा, ठीक है। नॉन एजुकेटेड, ना समझ लोग, इनको बहुत सारी चीज़ों के बारे में पता ही नहीं होता है। इनको अगर पता ही नहीं होता है तो कहीं पे ये लोग इन्वेस्ट भी नहीं करते हैं, और कहीं पे जब इन्वेस्ट नहीं करते हैं तो ना तो इनका profit होता है ना ही इनका लॉस होता है। तो नो profit नो लॉस, ठेंगा। और सबसे खतरनाक, सबसे खतरनाक हाफ एजुकेटेड, आधा समझने वाले, जो कि वीडियो को आधा स्किप करके भाग जाते हैं। ये एक एजुकेशन पर्पस के लिए वीडियो बनाई जा रही है आप लोगों के लिए। मैं यहाँ पे इतने साल के एक्सपीरियंस पे, sports trading का इतना साल का एक्सपीरियंस है मुझे, मैं यहाँ पे आधा घंटा चिल्ला चिल्ला के वीडियो बना सकता हूँ। तो आप लोग चलो भाई मान लेते हैं टू एक्स के स्पीड पे देख लीजिए, पंद्रह मिनट में वीडियो देख के काम तमाम। फैन के नीचे बैठ के, फोन में बैठ के पंद्रह मिनट आप लोगों के पास नहीं होता कि आप लोग एक एडुकेटेड एडुकेशन वीडियो को पूरा आखिरी तक देखें, ठीक है। ये मैं इन एट्टी परसेंट लोगों की बात कर रहा हूँ। ये जो आधा समझने वाले बंदे होते हैं, ये होते हैं सबसे खतरनाक। क्यों? क्योंकि इनको किसी चीज़ के बारे में थोड़ा सा एजुकेशन रहता है, थोड़ा सा समझ रहता है, तो ये लोग किसी एक चीज़ में कूदते हैं, ठीक है। इस चीज़ में कूदने के बाद इनको पूरा समझ होता नहीं है और अल्टीमेटली इनका होता है लॉस, लॉस और लॉस।
तो ये वाला बंदा बढ़िया था, profit करके निकल गया। ये वाला बंदा भाई चलो ठीक है, ना profit हुआ ना लॉस हुआ। और हाफ एजुकेटेड, आधा समझने वालों, आज मौका है लास्ट। आज अगर इस वीडियो को देखने के बाद अगर यहाँ पे छलांग नहीं मार सकता है कोई, तो भाई उसका कुछ नहीं हो सकता। क्योंकि यूट्यूब पे मुझे नहीं लगता कि जो जब मैंने वादा किया था आप लोगों को कि sports trading सिखाऊंगा, उसके बाद से किसी ने भी sports trading के ऊपर चर्चा नहीं किया। मैं आज करने वाला हूँ, तो आज आप लोगों के पास आखिरी मौका है। मैं इन 80% लोगों को कहना चाहूँगा, आज आप लोगों के पास आखिरी मौका है कि आप लोग इस सेक्शन में छलांग मार पाओगे। आधा समझने वाले इस वीडियो को पूरा देखें, मैं विनती करता हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पहले तो मैं आप लोगों को ये बताता हूँ कि sports trading का मतलब लोग समझते क्या है। लोगों के मन में थोड़े मिसकंसेप्ट्स हैं जो कि मैं दूर करने वाला हूँ। लोगों के मन में जो गलत विचारधारणा है, चलिए मैच के शुरुआती तौर पे जो टीम ए है इसके ऑड्स है 1.9, 1.9, 1.9, ठीक है। इसके ऑड्स भी है 1.9, 1.9, 1.9, ठीक है। मान लेते हैं दोनों टीम का जो स्ट्रेंथ है, जो पावर है, जीतने की प्रोबेबिलिटी है, दोनों के सेम है, ठीक है। चलिए अब क्या होता है कि मैच के स्टार्टिंग में अगर आप लोग यहाँ पे पैसे लगा देते हो, हज़ार रुपये अगर आप लोग लगा देते हो, ठीक है, तो आप लोगों को रिटर्न में मिलेगा उन्नीस सौ रुपये अगर आपकी टीम जीत जाती है। लेकिन लोग ठहरे चालाक, ठीक है, लोग ऐसे तो करेंगे नहीं, लोगों को sports trading करना है। sports trading लोग कैसे करते हैं और ये जो तरीका है लोगों के sports trading करने का, इससे वाहियात तरीका sports trading करने का कुछ हो ही नहीं सकता। मैं बताता हूँ आप लोगों को, अगर आप लोग भी ये गलती किए हो तो सुधार लीजिए। मैच के स्टार्टिंग में दोनों टीम के ऑड्स ये रहते हैं। अब मैच के शुरुआती तौर पे, मैच के शुरुआती तौर पे टीम ए जो है वो थोड़ा सा लड़खड़ा जाती है, ठीक है, एंड टीम बी अच्छा परफॉर्म करता है। टीम बी के विनिंग प्रोबेबिलिटीज बढ़ जाते हैं तो भाव कम हो जाएंगे। चलिए भाव कम कर देते हैं। इसका जो ऑड है वो सडनली हो गया 1.2 एंड ये क्योंकि हार रही है, थोड़ा सा लड़खड़ा गई है, आउट ऑफ बैलेंस हो चुकी है, टीम ए का भाव बढ़ के हो गया 3.2।
3.2। अब क्या होता है, मैच चलता है धीमे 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 धीमे, सेकेंड हाफ या फिर सेकेंड इनिंग्स स्टार्ट होता है। सेकेंड स्टार्ट, सेकेंड इनिंग्स स्टार्ट होने के बाद टीम ए गजब का कमबैक करता है, इतना बढ़िया कमबैक करता है कि अब जो पहले जो विनिंग प्रोबेबिलिटी टीम बी के पास थी, अब उलट के टीम ए के पास आ जाता है। तो टीम ए का भाव कम के हो जाता है 1.2 और टीम बी का भाव बढ़ के हो जाता है 3.2 का। समझ आया नहीं आया? आया। तो अब जो लोग sports trading करने की कोशिश करते हैं वो करते क्या है, मैं आप लोगों को बताता हूँ। 2000 रुपये है उनके पास, सपोज किसी के पास ज़्यादा भी हो सकता है, 200 भी हो सकता है, 20,000 भी हो सकता है। मैं एक एग्जांपल के तौर पे बता रहा हूँ 2000। 2000 को वो लोग दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, 1000 और 1000 रुपये। ये 1000 रुपये वो लोग टीम ए पे लगाता है। कब? वो लोग पूरे मैच में इंतजार करते हैं उस वक्त का जब टीम ए का भाव सबसे ज़्यादा मिले उनको, ठीक है। सपोज वो लोग 3 ऑड्स में जाके पकड़ लेते हैं टीम ए को, और बाकी बचे 1000 रुपए, बाकी बचे 1000 रुपए वो लोग तब लगाते हैं जब टीम बी का भाव उनको सबसे ज़्यादा मिलता है, ठीक है, ठीक है। 1000 रुपए और ये 1000 रुपए, यानी कि पूरा 2000 रुपए उन लोगों ने इन्वेस्ट कर दिया दोनों टीम पे। समझ में आ रहा है? दोनों टीम पे। अब क्या होता है कि वो लोग पैसे लगा के सो जाते हैं कि भाई जो भी टीम जीतेगी, अगर ये टीम जीत जाती है, ये टीम हार जाती है, तो चलो ये 1000 रुपये गए मेरे, ये 1000 रुपये मेरे गए। ये टीम अगर जीत जाती है तो यहाँ पे 1000 का मेरे को मिलेगा बत्तीस सौ, बत्तीस सौ। और अगर ये मैच अगर हार जाते हैं, अगर ये टीम जीत जाती है तो भी मिलेगा मेरे को 3200। यानी कि ये टीम जीते या ये टीम जीते, बीच में 1200 रुपए का profit करके मैं निकल जाऊंगा, ठीक है। बीच में 1200 रुपए का profit करके मैं निकल जाऊंगा, चाहे ये टीम जीते चाहे ये टीम जीते। तो मेरे को मैच देखने की ज़रूरत ही नहीं है, कोई भी टीम जीते मेरे को 1200 रुपये का profit होएगा। अब मैं आप लोगों से डायरेक्ट सवाल पूछना चाहूँगा, जितने भी मैचेस होते हैं, क्या सब में ये वाला पैटर्न फॉलो होता है? ये वाला, ये वाला पैटर्न बताइए आप लोग, क्या हर एक मैच में ये वाला पैटर्न फॉलो होता है कि एक टीम के, एक टीम के ऑड्स ऐसे करके बढ़ेगा, फिर घटेगा, फिर बढ़ेगा, और दूसरे टीम का भी, दूसरे टीम का भी साइमल्टेनियसली ऐसे घटेगा बढ़ेगा, और जब सबसे ज़्यादा होगा तब आप लोग उस टीम पे पैसे लगा दोगे। ठीक है, क्या सारे मैचेस ऐसे होते हैं? नहीं। कितने परसेंट मैचेस ऐसे होते हैं? कितने परसेंट मैचेस ऐसे होते हैं? फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा या फिफ्टी परसेंट से कम? फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा भी अगर मैचेस ऐसे होते हैं ना, तो भी आप लोग अल्टीमेट लॉस में जाओगे, तो भी आप लोग अल्टीमेट लॉस पे जाओगे। आप लोगों को जान के शॉकिंग होगी कि twenty three percent, twenty three percent matches world wide ऐसे होते हैं जहां पे मैच घूमता रहता है, घूमता रहता है। तेईस परसेंट मैचेस पूरे world wide, football, cricket, tennis, basketball, baseball, hockey, कहीं पे भी चले जाओ आप लोग, मात्र तेईस परसेंट मैचेस ऐसे होते हैं जहां पे दोनों टीम के जो ऑड्स है वो ऑल्टरनेट करते हैं, कभी किसी का बढ़ता है, किसी का घटता है। और बाकी जो मैचेस होते हैं वहां पे ये वाला रूल फॉलो नहीं होता है। अब आप सिंपल घर पे बैठिए, मैं इस मिसकंसेप्ट को लेके वीडियो को और लंबा नहीं करना चाहूँगा। तेईस परसेंट मैच में अगर आप लोगों को बारह सौ रुपये का profit होता है और बाकी के सिक्सटी सेवन, बाकी के सेवेंटी सेवन, बाकी के सेवेंटी सेवन परसेंट मैच पे अगर आप लोगों को लॉस होता है, ये वाला रूल फॉलो नहीं होता है, ये वाला रूल फॉलो नहीं होता है, फेल होता है, जो कि होता ही है। तो यहाँ पे आप लोगों को दो हज़ार का घाटा, मिनिमम तो एक हज़ार का घाटा है, चलो मिनिमम एक हज़ार का घाटा है। मतलब अगर आप लोग सौ मैचेस ऐसे खेलते हो तब जाके आप लोगों को सतहत्तर हज़ार का लॉस होगा, ठीक है। और तेईस परसेंट मैच आप लोग जीत रहे हो, बारह सौ रुपये का profit ले रहे हो, मतलब यानी कि आप लोगों को तीस हज़ार का profit होएगा।
तो अल्टीमेट आप लोगों को सैंतालीस हज़ार का लॉस हो रहा है, सैंतालीस हज़ार का लॉस हो रहा है, ये प्लस ये माइनस, आप लोगों को सैंतालीस हज़ार का लॉस हो रहा है अगर आप लोग इस रूल को फॉलो करते हो तो। जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लो या फिर कॉपी में नोट कर लो। ये गलती दोबारा से नहीं होना चाहिए आप लोगों से। क्यों? क्योंकि जो बड़े-बड़े स्पोर्ट्स बुकीज है, ठीक है, कोई भी जो बेटिंग वेबसाइट्स या फिर कंपनीज है, इतने बड़े-बड़े मेगा कैप वाले कंपनीज बेवकूफ़ तो है नहीं, वो लोग लाखों उनके मेंबर्स रहते हैं, उनके हज़ारों एनालिटिक्स वाले होते हैं, मैथमेटिक्स में वो लोग एक्सपर्ट रहते हैं, वो लोग ऑड्स को इस तरीके से सेट करते हैं कि आप लोग profit ना बना पाओ। और अगर आप लोग उनके मेथड को अगर बीट कर देते हो खुद ही अपने अपने मन से इस स्ट्रेटजी को फॉलो करके, तो इससे वाहियात तरीका और नहीं हो सकता है sports trading का। इस ट्रेडिंग को आप लोगों को कभी नहीं करना है। मैं बहुत बार देख चुका हूँ यूट्यूब पे बहुत सारे लोग इस स्ट्रेटजी को फॉलो करवा के आप लोगों से खिलवाते हैं और अल्टीमेट आप लोगों को लॉस होता है। उन लोगों को तो घंटा फर्क नहीं पड़ता आपका profit हो या ना हो, ठीक है। मैं जो ट्रेडिंग का तरीका बताने जा रहा हूँ उस ट्रेडिंग को फॉलो करके अगर आपका लॉस होता है तो आप लोग मुझे टेलीग्राम पे ज़रूर से मैसेज कीजिएगा, मैं अपना चैनल डिलीट कर दूंगा, माफ़ी भी मांगूंगा यूट्यूब पे आके कि मेरा जो स्ट्रेटजी है वो गलत है, इतना ज़्यादा कॉन्फिडेंट हूँ मैं। तो इसका ज़रूर से स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, हो सके तो प्रिंट आउट निकलवा के दीवार पे चिपका दीजिएगा। ये वाली गलती आपसे नहीं होनी चाहिए किसी भी हालत में। अब मैं आप लोगों को बताता हूँ कि sports trading का रियल मीनिंग क्या होता है, ठीक है। सपोज कि दो टीम के बीच में मैच है, टीम ए और team B, alright, team A और टीम बी। टीम बी जो है काफ़ी स्ट्रॉन्ग टीम है, ठीक है, चलो ठीक है, इसका ऑड है 1.25, ऑलराइट। टीम बी जो है थोड़ी सी नाजुक टीम है, ठीक है, तो इसके ऑड्स है 3.75 मान लेते हैं सपोज, ठीक है। अब जो टीम ए है वो 1.25 ऑड्स की है, टीम बी 3.75 है। अब देख के ही आप लोगों को पता चल रहा होगा कि टीम ए जो है ये स्ट्रॉन्गर टीम है और टीम बी जो है ये थोड़ी सी वीकर साइड है, ठीक है। अब कितने सारे ऐसे फैक्टर्स हैं जो कि टीम ए को आज के मैच में जीतने पे मजबूर कर रही है, ठीक है। सही से समझिए इस चीज़ को। टीम ए वैसे ही पहला पॉइंट पहला पॉइंट ये है कि हम लोग एनालिसिस करते हैं, ठीक है। हम लोगों ने ये एनालिसिस किया कि टीम ए बहुत अच्छी टीम है, टीम बी बहुत वीक टीम है। स्ट्रांग टीम होने के बावजूद, मतलब पूरे लीग में एक अच्छा खासा दबदबा है तेरे भाई का, ठीक है, टीम ए का। अच्छा टीम होने के बावजूद भी लास्ट मैच जो है ये लोग हार के आए थे, ठीक है। अब हार के आए थे तो इनके अंदर पहले से गुस्सा होएगा, पहले से गुस्सा इस चीज़ का होगा कि पिछले दिन हम लोग हारे थे, आज हम लोग को जीतना ही है किसी भी हालत में, वरना अपना जो दबदबा है, तेरे भाई का जो दबदबा है वो कम हो जाएगा, ठीक है। तो एक तो होता है इनका मेंटल सेटअप, एक होता है इनका mental setup on the basis of last match, ठीक है, एक हो गया ये चीज़। सेकंड फैक्टर जो टीम ए के विन को सपोर्ट करती है वो ये है कि मान लेते हैं टीम ए और टीम बी के बीच में जो मैच चल रहा है, ठीक है, सपोज इसी टीम के घरेलू मैदान पे, समझ लीजिए कोलकाता और दिल्ली का मैच है, आज का जो मैच है वो कोलकाता में ही है, ईडन गार्डन पे ही है, तो भाई अगर अपने मैदान में हार जाते हैं तो स्टेडियम वाले जूते खोल के मारेंगे, ठीक है, क्योंकि सब है बंगाली। कोलकाता नाइट राइडर्स अगर अपने मैदान पे खेलता है, ठीक है, और अपने ही लोगों के सामने, अपने ही गार्डन में, ईडन गार्डन स्टेडियम में अगर हार जाते हैं जहाँ पे ज़्यादातर बंगाली लोग हैं, तो क्या जूता फेंक के मारेंगे कि नहीं, कि भाई पिछला मैच भी तूने हारा है, आज का मैच भी तू हार रहा है, तो तू खेल के क्या करेगा, तू जूता खा, खेलते हम लोग हैं, ठीक है। तो एक होता है इनके ऊपर प्रेशर, प्रेशर किस चीज़ का, ग्राउंड स्टेडियम का। एक होता है ग्राउंड स्टेडियम का प्रेशर, जिसके वजह से इनकी जो जीतने की इच्छा है वो और भी ज़्यादा बढ़ जाती है, या फिर अगर आप लोग कह सको कि जीतने का प्रेशर ज़्यादा बनता है टीम ए पे, ठीक है, ठीक है। अब तीसरी फैक्टर <clears throat> जो टीम ए के विन को सपोर्ट करती है, टीम ए के विन को सपोर्ट करती है, वो है इन दोनों टीम के बीच के लास्ट जो हेड टू हेड क्लैशेस हुए थे, गलत इशारा मत समझिए, टीम ए और टीम बी के बीच में आज तक लास्ट आप 10 मैचेस देखते हो कि देखते हैं भाई लास्ट 10 मैचेस में टीम ए और टीम बी के बीच में जितने भी मैचेस हुए क्या हाल चाल रहा था उनका। आप देखते क्या हो कि टीम ए और टीम बी के बीच में जितने भी मैचेस हुए थे उनमें से विन रेशियो जो है, ठीक है, जो विन रेशियो है वो विन रेशियो क्या है, मान लेते हैं नाइन इज टू वन, ठीक है। अगर 9 मैच टीम ए जीतता है, 10 मैच में 9 मैच टीम ए जीतता है और एक मैच टीम बी जीतता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोगों के पास दो हज़ार रुपये है, दो हज़ार रुपये है। अब आप अगर उस ट्रेडिंग पे, कन्वेंशनल जो ट्रेडिंग है आप लोगों का, उसके तौर पे अगर आप हज़ार हज़ार बांट लेते हो और इस हज़ार को यहाँ पे लगाते हो और इस हज़ार का आप लोग वेट कर रहे हो कि इसका ऑड कब 3.75 होएगा तब मैं लगाऊंगा इस टीम पे, तो बेवकूफ़ आपके जैसा बेवकूफ़ कोई नहीं है। इतने सारे फैक्टर्स, और अगर आपको और भी फैक्टर्स जानने हैं तो आप मेरा, आ, मेरे चैनल पे तीसरा वीडियो जाके देख सकते हो, जहाँ पे मैंने फुल अपना सीक्रेट बताया है कि कैसे मैं कुछ मैच के एनालिसिस करता हूँ, ठीक है। आप उस वीडियो को जाके देख लीजिए। यहाँ पे मैं सारे फैक्टर्स जोड़ नहीं पाऊंगा, यहाँ पे मैं सिर्फ मेजर फैक्टर्स मैंने जोड़ दिए हैं आप लोगों के लिए। अगर आप सोचते हो कि ये हज़ार रुपये आप लोग तब लगाओगे इस टीम पे जब इस टीम का ऑड्स बढ़ के 3.75 के आसपास आएगा, ताकि आप लोग दोनों टीम पे पैसे लगा के सो जाओ और आप लोगों का कोई भी टीम जीते आप लोगों को profit होए, तो आपसे बड़ा बेवकूफ़ कोई नहीं है। ये sports trading नहीं है। तो sports trading क्या है? sports trading ये है कि सपोज जो टीम ए है, टीम ए आप लोगों के एनालिसिस के बेसिस पे, आप लोग जो इतना बड़ा एनालिसिस किए हो, एनालिसिस के बेसिस पे आप लोगों को माइंड में पहले ही सेलेक्ट कर लेना है टीम ए को। माइंड में, माइंड में, माइंड में आप लोगों को पहले ही सेलेक्ट कर लेना है टीम ए को कि भाई कुछ भी हो जाए टीम बी पे मेरे को पैसा लगाना नहीं है, क्योंकि इतने सारे फैक्टर्स है जो कि इसके ऑड्स के अगेंस्ट है एंड इसके ऑड्स के फेवर में है, ठीक है। एनालिसिस के बेसिस पे सबसे पहले आप लोगों को टीम ए को सेलेक्ट कर लेना है, टीम ए को आप लोगों को सेलेक्ट कर लेना है, टीम ए को सेलेक्ट कर लेना है। अब मैं आप लोगों को बताता हूं, टीम ए, टीम ए जीतने की प्रोबेबिलिटी कितनी है, मान लेते हैं, चलो विनिंग प्रोबेबिलिटी लिखते हैं अब, ठीक है, विनिंग शिट, अच्छा चलो इतना समझ आ गया, दूसरे पेज पे लिखते हैं।
फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो या फिर कोई नोट कर सकता है तो नोट कर लो। चलो स्टार्ट करते हैं। तो चलिए फिर अब दूसरी पड़ाव। अब दूसरी पड़ाव ये है कि दोनों की विनिंग प्रोबेबिलिटी जो है, क्या हो गया सर, दोनों की जो विनिंग प्रोबेबिलिटी है वो है 80%। क्या बताते हो, और कम मान लो तो चलो एक काम करते हैं, इसको कर देते हैं 60%, 70% कर देते हैं, चलो ना आपका ना मेरा, 70%, 70%। कल किसने देखा है, मान लेते हैं 70%, और इस टीम के जीतने के चांसेस हैं 30%, ठीक है। अब ऑड्स, ऑड्स अगर आप लोग आ, एक हफ्ता भी हुआ है आप लोगों को स्पोर्ट्स पे ट्रेड किए हुए, sports betting किए हुए, तो आप लोगों को ये चीज़ पता होगी कि कभी भी टीम ए और टीम बी के ऑड्स के बीच में एक पर्टिकुलर गैप रहता है, जो बीच में उन लोगों का बुक मेकर कमीशन रहता है। कभी भी आप लोगों को ये नहीं मिलेगा कि दोनों टीम के ऑड्स जो है 2-2 है, नहीं मिलेगा आप लोगों को, ठीक है, नहीं मिलता ये चीज़। हाँ, तो टीम ए के जो विनिंग प्रोबेबिलिटीज़ है वो 70% है। तो इस हिसाब से अगर आप देखने जाओगे, अगर आप 100 मैचेस अगर खेलते हो टीम ए के ऊपर, 70% मैचेस आप लोग जीतोगे, अच्छा है। लेकिन ऑड्स भी तो कम है, ऑड्स कम है, ऑड्स अगर कम है 70% का भी कोई फ़ायदा नहीं है, 70% का कोई फ़ायदा नहीं है। One point one point zero zero two वाला ऑड्स वाला मैच अगर 99, अगर 90% टाइम भी अगर आप लोग जीतते हो तो फ़ायदा क्या है, इतने कम ऑड्स में आप लोगों का पैसा कभी उठेगा नहीं, ठीक है। तो चलिए इसको भी मिटा देते हैं, अब बात करते हैं इसके ऊपर। तो आप लोगों को एक चीज़ देखना पड़ेगा, जो विनिंग प्रोबेबिलिटी है वो तो कांस्टेंट है, ठीक है ना, कि आज का जो मैच है, हो सकता है वो मैच के बीच में कभी चेंज हो जाए कि पहले ही आ, कोलकाता से रसल आउट हो गया और जो भी है, ठीक है, यूसुफ पठान भी आउट हो गया, यूसुफ पठान तो वैसे भी खेलता नहीं है, जो भी है, शुभमन गिल आउट हो गया, पता नहीं वो कोलकाता में है कि नहीं है, जो भी है। टीम ए के विनिंग परसेंटेज है 70%, विनिंग प्रोबेबिलिटी टीम बी के है 30%। इस चीज़ को आप लोग बदल तो नहीं सकते हो। अगर 100 मैच में, 100 मैच में, 100 मैच में इसका मतलब ये है कि 70 मैच, 70 मैच ये जीतेगा, 30 मैच ये जीतेगा, इसको आप लोग नहीं बदल सकते हो।
आप अगर बोलोगे कि आज शुभमन गिल बैटिंग नहीं कर पा रहा है तो आज मैं जाके बैट घुमाऊंगा, नहीं कर पाओगे आप लोग, अलाउड नहीं है, ठीक है। या फिर सुनील नारायण बॉल कर रहा है, आज उसका बॉलिंग सही नहीं हो रहा है, आज मैं जाके बॉल करूंगा, आप नहीं कर पाओगे, ठीक है। सौ में से सत्तर मैचेस इसको जीतने ही है, सौ मैच में तीस मैच इसको भी जीतने ही है, इस पर आपका कोई कंट्रोल नहीं है। कंट्रोल आप लोगों का एक चीज़ में है, आपके पैसे के ऊपर। आपके पास थे ना दो हज़ार, दो हज़ार, दो हज़ार का नोट, इस पे आपका कंट्रोल है, आपका पैसा है, ठीक है। ये चीज़ कभी चेंज नहीं होती है, लेकिन ये जो चीज़ है ये होती है चेंज, ठीक है। सपोज टीम ए में, टीम ए में पकड़ के रखते हैं कि टोटल सेवन बैट्समैन है, बैटमैन, बैट्समैन, ठीक है, टोटल सेवन बैट्समैन है, क्या लिख रहा हूँ यार, चलो सेवन बैट्समैन है। पहले ही बॉल में अगर कोई आउट हो जाता है, सेवन सिक्स हो गया, छः बैटमैन आउट हो गए। अब जो बुकिंग कंपनी है, बुकिंग कंपनी, बुकिंग कंपनी, ये जो बुकिंग कंपनीज है, जो स्पोर्ट्स बुकीज है, जो कि कंपनीज है जहाँ पे आप लोग ऑनलाइन sports betting करते हो, इन लोगों के नज़र से अगर आप लोग देखते हो तो आप लोगों को सिर्फ एक ही चीज़ दिखेगा, ये लोगों को सिर्फ एक ही चीज़ दिखता है कि एक विकेट गिरा है, एक विकेट गिरा है, मतलब जो टीम ए है वो थोड़ा लड़खड़ा रहा है, तो टीम ए का जो ऑड्स है, टीम ए का जो ऑड्स है वो थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं। 1.25 जो था अब उसे हम लोग कर देते हैं 1.30, ठीक है। लेकिन अगर आप लोग कोलकाता का मैच देखते हो, आप लोगों को ये चीज़ भी पता होगा कि कभी कभार क्या होता है, सुनील नारायण को, ठीक है, 2017-18 का मैच अगर आप लोग देखे होंगे तो आपको पता होगा ये चीज़, सुनील नारायण को वो लोग ओपनिंग बैट्समैन में डाल देते थे। बैट्समैन है क्या वो? नहीं है, बैट्समैन वो नहीं है, लेकिन उसको वो लोग डाल देते थे, ठीक है, ओपनिंग में। सुनील नारायण अगर आउट हो जाता है, कंपनी देखेगी एक विकेट गई है। रसल भी अगर आउट हो जाता है, रसल, एंड्रू रसल, तो भी कंपनी देखेगी एक आउट हो गया है, एक विकेट गया है।
सिग्निफिकेंस आपको पता है कि ये जो एक विकेट गई है किसकी गई है, ठीक है। सुनील नारिन अगर आउट हो भी जाता है तो भी आप लोगों को डैश फर्क नहीं पड़ता। अगर एंड्रू रसल आउट हो जाता है तो जाके कोई बड़ी बात होती है, लेकिन अगर सुनील नारिन कोलकाता में पहले उसको ओपनिंग में उतार देते थे कि लो भाई पावर प्ले में उठा उठा के मारो, आउट हो गए तो हम लोगों को डैश फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि बैट्समैन तो तुम वैसे भी नहीं हो। फोकट में यहाँ पे आप लोगों का ऑड्स बढ़ गया, फोकट में आप लोगों को यहाँ पे ऑड्स ज़्यादा मिल रहे हैं। चलो भाई, विनिंग प्रोबेबिलिटी अभी भी सत्तर परसेंट ही है। सौ मैच में, सौ मैच अगर इन दोनों टीम के बीच में होता है, सत्तर मैच ये लोग जीतते हैं, तीस मैच ये लोग जीतते हैं आने वाले फ्यूचर में। इसका आप लोग कुछ नहीं कर सकते। लेकिन यहाँ पे आप लोगों ने दिमाग खटाया, यहाँ पे जो बुकिंग कंपनीज है उनके जो एनालिटिक्स है उसको आपने बीट करके यहाँ पे आप लोगों ने 1.25 25 पैसे वाले टीम को आप लोग 30 पैसे में खरीद रहे हो। जितना ज़्यादा दाम में खरीदोगे आप लोगों को रिटर्न उतना ज़्यादा मिलेगा, है ना। तो यहाँ पे आप अपने दिमाग से सोचते हो कि ये जो विकेट गया है ये टीम के लिए, जिस टीम पे हम लोगों ने सिलेक्शन किया था अपने माइंड ही मन ही मन में, इस टीम का, इस टीम के उस विकेट का कोई सिग्निफिकेंस नहीं है, ठीक है। लेकिन बुकिंग कंपनी का तो उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता, एक विकेट तो गिर चुका है, वो तो आपका ऑड्स बढ़ाएगा ही बढ़ाएगा, और ऑड्स आपका जितना बढ़ेगा आपको profit है। चलिए चलिए <clears throat> Sunil Narine out हो जाता है, दूसरा एक बैट्समैन आता है, इस बार बैट्समैन आता है लेकिन, ठीक है, नरीन तो आउट हो गया, इस बार बैट्समैन आता है। अब बैट्समैन सुनील नारिन को क्यों भेजा जाता था कोलकाता टीम में? ताकि भाई तुम तो बॉलर हो, पावर प्ले में तुम सिर्फ उठा उठा के मारो, जो आ, वो क्या कहते हैं छोटा सा जो यार्ड होता है उसके बाहर तुम पहुंचा दो प्लेयर के सर के ऊपर से, चौका तो हो ही जाएगा, ठीक है। तो पहला जो चार छः चार पाँच ओवर है उसमें तुम रन बना दो, अगर आउट हो भी जाते हो तो टीम को डैश फर्क नहीं पड़ता तुम्हारे विकेट से, तुम जाओ रन बना के आओ। अगर नहीं भी बना पाते हो तो है हमारे और भी बैट्समैन, अभी भी हमारे पास सात बैट्समैन है, सात बैट्समैन में से कोई एक आता है, ठीक है, मान लेते हैं चलो दिनेश कार्तिक आता है, दिनेश कार्तिक आता है, दिनेश कार्तिक आके क्या करता है, बैट्समैन है ना, वो क्या करेगा, टुक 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 ऐसा ही करता है ना। कोई भी बैट्समैन पिच पे आते ही छक्का तो नहीं मारेगा, पहला पहला ओवर है, चार पांच ओवर ही, दो तीन ओवर ही अभी खत्म हुआ है, चार या पांचवा ओवर चल रहा है, तो पहले पहले बैट्समैन आके क्या करता है, टुक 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 टुक, ऑलराइट।
टुक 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 जो कर रहा है, पावर प्ले खत्म हो रहा है। अब वो जो टुक टुक कर रहा है, जो भी बैट्समैन टुक टुक कर रहा है, वो टुक टुक इसीलिए कर रहा है कि भाई वो बॉम्ब है, वो टिक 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 करके बज रहा है। जब फटेगा ना तो सबकी फाड़ देगा वो, क्योंकि कोई भी बैट्समैन पिच पे आता है तो पहले वो थोड़ा सा सेट होने के लिए टाइम लगाता है। एक बार अगर सेट हो गया उसके बाद वो लंबा खेल सकता है, और जितना लंबा खेलेगा उसका जो स्ट्राइक रेट है वो भी बढ़ेगा। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। अब दिनेश कार्तिक आया, पूरा एक ओवर उसने बर्बाद कर दिया, टक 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 टक। ठीक है, दिनेश कार्तिक अगर एक ओवर खराब करता है, बुकिंग कंपनी को क्या लगेगा कि भाई एक मेडन आ गया, एक मेडन ओवर आ गया, यानी कि टीम ए की हालत खराब है। टीम ए की जिस पे आप लोगों ने सिलेक्शन किया था, हालत खराब है। एक काम करो, इसके ऑड्स को 1.4 कर दो, बढ़ा दो और भी, ना हो पाएगा तुमसे, ना हो पाएगा टीम ए। स्पोर्ट्स बुकी ऐसा बोलता है कि भाई दूसरे तीसरे ओवर में एक विकेट चला गया, उसको नहीं पता था कि किसका विकेट गया है। वो देखता है कि एक ओवर जो है तुम्हारा मेडन निकल जाता है, जीरो रन। जिनको नहीं पता है मेडन का मतलब उनके लिए एक ओवर एक विकेट चला जाता है, एक मेडन चला जाता है। मतलब इसको लगता है कि टीम ए की हालत खराब है, लेकिन आपको पता है कि टीम ए की हालत खराब नहीं है, क्योंकि ये जो विकेट गया था इसका कोई सिग्निफिकेंस नहीं था। ये जो एक मेडन ओवर आया था इसमें आज दिनेश कार्तिक ने सेट किया है अपने आप को, आने वाले ओवर पे वो रन बनाएगा। ठीक है, पहले पहले जो ओवर्स थे उसमें थोड़ा सा भले ही स्लो रन क्यों ना बने, वहाँ पे दोनों बैट्समैन अपने आप को सेट कर रहे हैं ताकि वो लोग लंबा खेल पाए, तगड़ा खेल पाए। एक बैट्समैन पहले पहले थोड़ा स्ट्राइक रेट कम रहता है, पहले पहले थोड़ा स्लोली खेलता है, एंड बाद में जाके आप लोग नोटिस किए किए होंगे ज़रूर से कि बाद में जाके उनका स्ट्राइक रेट बढ़ने लगता है। जितना लंबा खेलेगा जो बैट्समैन उसका स्ट्राइक रेट एक्सपोनेंशियली बढ़ता है। ठीक है, लेकिन बुकी भाई साहब को तो उतना नहीं पता। बुकी भाई साहब सिर्फ ये देखेगा कि एक विकेट गया, एक मेडन गया, टीम ए की हालत आज पूरी खराब है, तो चलो भाई 1.4 ऑड्स कर देते हैं इसको, मार लो भाई हथौड़ा मार लो, हथौड़ा मार लो। ये सही वक्त है। आपको 25 पैसे का, 25 पैसे का टीम यहाँ पे 40 पैसे में मिल रहा है, खरीद डालो। ये हो गया sports trading का पहला पड़ाव। कभी भी, कभी भी अपने सिलेक्शन को मत बदलो। पहले ही हम लोगों ने जो एनालिसिस किया था उस एनालिसिस के बेसिस पे हम लोगों ने टीम ए को सेलेक्ट किया था, ठीक है। टीम ए की जो विनिंग प्रोबेबिलिटी है वो है 70%, मान लेते हैं कुछ भी हो, 70 हो, 65 हो, 50 हो, 80 हो, 100 हो, ठीक है। हम लोगों के लिए टीम ए के जीतने के चांसेस अच्छे थे, हम लोगों ने टीम ए पे सेलेक्ट किया, लेकिन टीम ए पे हम लोगों ने पैसे नहीं लगाए। क्यों नहीं लगाए? क्योंकि टीम ए का जो भाव है वो बुक मेकर के हिसाब से, ये जो बुकिंग कंपनी सेट करके दिया था उस ऑड पे हम लोग पैसे नहीं लगाएंगे। हम लोग उस टाइम पे पैसे लगाएंगे जब इसका जो ऑड है वो हमारे एरिया में आ जाए, हमारा जो मनपसंद वाला जो, आ, भाव है उस भाव पे जब हम लोगों को टीम ए का ऑड मिलेगा तभी हम लोग टीम ए पे लगाएंगे, वरना नहीं लगाएंगे। अगर टीम ए पहले ही शुरुआती तौर से अगर अच्छा खेलने लग जाता है, 1.25 ऑड्स अगर कम होके 1.2, 1.15, 1.1 आ जाता है, मैच को छोड़ दो, मैच को छोड़ दो, मैच को छोड़ दो। फर्क नहीं पड़ता कि आप लोग कितने मैच खेलते हो, फर्क इससे पड़ता है कि आप लोग कितने मैच में सक्सेसफुली ट्रेड करके अपना profit निकालते हो। आप लोगों को इसी चीज़ पे फोकस करना है कि आप लोगों को अपना profit बनाना है। आप लोगों को वर्ल्ड रिकॉर्ड नहीं बनाना है कि हमने एक करोड़ छियासी लाख पचासी हजार छब्बीस सौ तीन मैच में sports betting किया। आप लोगों को वर्ल्ड रिकॉर्ड नहीं बनाना है, आप लोगों को profit बनाना है। और profit आप लोग वहीं पे बनाओगे जहां पे आप लोगों को ये वाली अपॉर्चुनिटी मिलेगी। अगर आपको ये वाली अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती है, अगर टीम ए शुरुआती तौर से ही, शुरुआती तौर से ही अगर अच्छा खेलना स्टार्ट करता है, अगर अच्छे तरीके से खेलता है टीम ए, अगर टीम ए का ऑड्स यहाँ से अगर नहीं बढ़ता है तो आप लोगों को ये वाला मैच छोड़ देना है, छोड़ दो।
मैच छोड़ दो, लेकिन अपना जो सिलेक्शन किए थे पिछले, जो एनालिसिस के बेसिस पे आप लोगों ने जो टीम ए को मन ही मन में सेलेक्ट किया था, ये आप लोगों का मानसिक दृढ़ता होनी चाहिए, मेंटल स्ट्रेंथ होना चाहिए आप लोगों को कि भाई पैसे लगाऊंगा तो टीम ए पे लगाऊंगा, भले ही वो टीम कोई सा भी हो। अगर आप लोग एनालिसिस करते हो, एनालिसिस के बेसिस पे आप लोगों का जो भी टीम सिलेक्शन में आता है, उस टीम को आप लोगों को ज़िंदगी में चेंज नहीं करना चाहिए, वरना आप लोग बहुत पछताओगे। ठीक है, चलो ठीक है, एक और बात बताऊंगा। ये हो गया पहला पड़ाव, अब दूसरी पड़ाव, ठीक है। इस चीज़ को मैं ट्रेडिंग के साथ रिलेट करूंगा। इस चीज़ का स्क्रीनशॉट या फिर नोट बना लीजिए। वेल, नोट कर लिया या फिर स्क्रीनशॉट ले लिया, जो भी किया आप लोगों ने, ठीक है। अब मैं आप लोगों को बताता हूँ एक चीज़ जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि पहले पड़ाव पे आप लोगों को नॉलेज, नॉलेज मिल गया, तो क्या आप लोग समझदार बन गए? क्या आप लोग एजुकेटेड बन गए? नहीं, अभी भी एक और पड़ाव बाकी है, दूसरी पड़ाव, ठीक है। अगर आप लोगों को यहाँ से profit करना है तो नॉलेज के साथ आप लोगों को टाइम भी देना पड़ेगा। आप लोग सिर्फ सोचोगे कि भाई मैं तो ब्रिलियंट हूँ, मैं तो एकदम टैलेंटेड हूँ, मेरा एक ही बारी में हो गया, तो आप गलत हो। नॉलेज के साथ जब तक आप लोग टाइम नहीं दोगे तब तक profit नहीं होएगा, ठीक है। मैं क्लियर एग्जांपल के साथ बताता हूँ, जैसा कि आप लोग, अ, मैं अभी चेक करके आया वैसे कि टेलीग्राम चैनल पे मैंने पिछले दिन छः टिप्स दिए थे, ऑलराइट, छः टिप्स, छः में से ऑलरेडी पाँच मैचेस हो चुके हैं, फाइव मैचेस हो चुके हैं। जिस दिन मैं वीडियो बना रहा हूँ आप लोग उस दिन का पोस्ट जाके चैनल पे चेक कर सकते हो, मेरे टेलीग्राम चैनल पे। इन पांच मैचेस में चार विन हुआ एंड एक लॉस हुआ, ठीक है। स्क्रीनशॉट भी मैं दिखा दूंगा ताकि आप लोगों को एक क्लियर आइडिया मिल जाए कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ, ठीक है। अब मैं आप लोगों को बताता हूँ, पाँच में से चार विन एक लॉस, यानी कि एट्टी परसेंट विनिंग। कोई भी चैनल, कोई भी चैनल अगर आपको कहता है कि हंड्रेड परसेंट विन करा के देगा तो वो झूठ बोल रहा है।
कोई सपना नहीं देखता, कोई भगवान नहीं होता, कोई अंतर्यामी नहीं होता कि वो पहले से समझ जाए कि कौन से मैच में कौन सा टिप विन होगा, कौन से मैच में तीन गोल होगा, कौन से मैच में चार गोल होगा, कौन से मैच में पहली वाली टीम जीतेगी, कौन से मैच में दूसरी वाली टीम जीतेगी, ठीक है। ये एनालिसिस के बेसिस पे होता है। कभी कोई मैच विन होता है, कभी कुछ मैच लॉस लॉस होता है, सर्कमस्टेंसेस आते हैं कुछ ऐसे। Eighty percent eighty percent winning probability के साथ मैं आप लोगों को बताता हूँ कि आप मेरे टिप्स से कैसे profit कर सकते हो, और अगर आप मेरे टिप्स अगर फॉलो करने के बावजूद भी लॉस पे हो तो आप क्यों हो, मैं बताता हूँ ये चीज़। अगर आप किसी टिपस्टर को फॉलो करने के बावजूद भी लॉस पे हो तो आप इसीलिए हो क्योंकि आपके पास टाइम नहीं है। मैं अगर अपने चैनल पे एक टिप देता हूँ टीम ए और टीम बी का, मेरा सिलेक्शन है टीम ए, ठीक है, 1.25 ऑड्स है इसका, ठीक है, और मान लेते हैं ड्रॉ, ड्रॉ जिसको हम लोग एक्स से रिप्रेजेंट करते हैं, एक्स होने, एक्स के जो ऑड्स है, ड्रॉ होने के जो ऑड्स है वो मान लेते हैं 2.75, और जो टीम बी, टीम बी बहुत ही ललुआ टीम है, ठीक है, टीम बी के जो ऑड्स है वो मान लेते हैं 3.80। अब जो मुझे फॉलो करता है वो क्या करेगा, हज़ार रुपये इस पे लगाएगा, क्योंकि मेरा सिलेक्शन ये था, तो वो इस पे पैसे लगाएगा। पैसे लगा के वो क्या करेगा, सो जाएगा। सुबह उठ के अगर वो देखता है कि हज़ार का 1250 बन रहा है, विन हो गया है, तो जाके वो पार्टी करेगा। और अगर वो देखता है कि मैच हार गए हैं, हज़ार रुपया लॉस होके ज़ीरो हो गया है, तो क्या करेगा, टिप बॉस को आके दो चार गाली दे के अपना मन खुश कर लेगा। ठीक है भाई, हम लोग भी गाली खा लेंगे, क्या है, लेकिन समझना पड़ेगा कि आपकी गलती कहाँ पे है। मैं कोई टिप देता हूँ, वहाँ पे मेरी नॉलेज, मेरी एक्सपीरियंस, मेरा टाइम, सब कुछ मैं देता हूँ आप लोगों को, और आप लोग क्या करते हो, पैसे लगाते हो, सो जाते हो। आप लोगों को लगता क्या है कि टिप बॉस गुलाम है भाई, उसके चैनल पे फ्री टिप्स आएंगे, पैसे लगाऊंगा, सो जाऊंगा, जीत गया तो पार्टी और हार गए तो गाली, गाली दे के सो जाऊंगा। क्या है, ऐसे लोगों का कभी profit नहीं हो सकता। Sports trading मैंने आपको पिछले मैच, अ, पिछले, अ, पार्ट में समझा दिया था। अब मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आपको इस टिप से कैसे profit एक्सट्रैक्ट करना है, कैसे आप लोगों को profit कैच करना है। ठीक है, ठीक है।
मैच स्टार्ट होने से पहले ये ऑड्स थे, मैंने इस टीम का सिलेक्शन दिया था। अब आप लोगों को पहले पार्ट से पता चल गया होगा कि अपने सिलेक्शन को कभी भी चेंज नहीं करना चाहिए, कुछ भी हो जाए, क्योंकि इस पे मेरा एक्सपीरियंस, मेरा नॉलेज, मेरा स्टैट्स, मेरा एनालिटिक्स, मेरा टाइम सब कुछ दे के मैंने इस टीम को सेलेक्ट किया था। तो आप अपने आप को गलत साबित मत कीजिए, सिलेक्शन आपका चेंज नहीं होना चाहिए। अगर खेलना है तो इसी टीम पे खेलना है, इस टीम पे या फिर इस टीम पे नहीं खेलना है, इसी टीम पे खेलना है। लेकिन कब खेलना है? मैच स्टार्ट होने के टाइम पे ऑड्स कुछ ऐसे थे। अब अगर आप क्रिकेट या फिर Football की बात करो, क्रिकेट में आपको पता होगा कि पहले जो पाँच सात ओवर होते हैं थोड़ा स्लो होते हैं, ठीक है। Football में भी जो फर्स्ट हाफ होता है वो थोड़ा सा स्लो होता है। तो पहला हाफ ख़त्म होने के बाद मान लेते हैं स्कोर हुआ ज़ीरो ज़ीरो, मतलब जो मैच है ना तो ये गोल मारा ना ही इसको गोल मारने दिया। <clears throat> ऑल राइट, <clears throat> बुकी बुकिंग कंपनी, इसको क्या लगेगा, ये क्या सोचता है, ये क्या सोचता है और आपको क्या लगता है? मैंने यही चीज़ पिछले वीडियो में समझाया था, पिछले पार्ट में। ये तो देख रहा है भाई ज़ीरो ज़ीरो है, तो मैच जो है वो ड्रॉ की तरफ जा रही है, यानी कि ड्रॉ होने के चांसेस ज़्यादा है। लेकिन आपको भी पता है, मैंने पिछले पार्ट में समझा दिया था, सिलेक्शन चेंज नहीं करना है। ज़ीरो ज़ीरो हो रहा है मतलब क्या, ड्रॉ के तरफ मैच प्रोसीड कर रहा है, पहले हाफ की बात है, अभी तक मैच ख़त्म नहीं हुआ है। तो इसको लगता है कि भाई ड्रॉ होने के चांसेस ज़्यादा है, मैच ड्रॉ की तरफ बढ़ रहा है, तो एक काम करते हैं, ड्रॉ का जो भाव है वो गिरा देते हैं। तो ये 2.75 से ये हो गया 2.2, और इसका चांस तो पहले भी नहीं था जीतने का, और भी ख़राब हालत है, अभी तक एक भी गोल नहीं मारा है, तो इसके हो गए तेरे 5.60। एंड इसका जिस टीम पे अपना सिलेक्शन था वो भी तो नहीं मारी है गोल, तो मैच तो इसके हाथ में भी नहीं है। तो चलिए हो गया कितना, 1.40, 1.40, इस चीज़ को नोट कीजिए, 1.40, ठीक है। अब देखिए 25 पैसे की टीम 40 पैसे में मिल रही है, 25 पैसे की टीम 40 पैसे पे मिल रही है। बुक कर लो, बुक कर लो।
क्योंकि जो विनिंग प्रोबेबिलिटी है आपको पता होगा, मैं जब भी टेलीग्राम पे टिप्स देता हूँ पाँच सात आठ दस जितने भी देता हूँ, हमेशा एट्टी परसेंट चांस रहता है कि वो विन होए। एट्टी परसेंट मिनिमम एट्टी परसेंट। अगर मैं दस देता हूँ तो आठ विन होता ही है। पिछले बार भी, पिछले दिन भी मैंने दिखा दिया आप लोगों को कि मैंने टोटल छः मैचेस दिए थे, पाँच उनमें से हुआ है, एक अभी मैच होना बाकी है, पाँच में से चार ऑलरेडी विन हो चुका है, एक लॉस हुआ था। तो मेरा हमेशा विनिंग चांस मेरा, मेरे टिप्स का, मेरा एक्यूरेसी रहता है एट्टी परसेंट जो मैं फ्री टिप्स देता हूँ। ऑल राइट, तो एट्टी परसेंट तो है भाई, एट्टी परसेंट चांस है इसके जीतने का। मतलब अगर सौ मैच होता है तो अस्सी मैच ये जीतेगा, बीस मैच ये जीतेगा। इसको आप कुछ नहीं कर सकते। आप लोग ये नहीं कह सकते कि भाई ये मैच नहीं जीत रहा है तो जाके हम लोग गोल मारेंगे, ये गोल बचा नहीं पा रहा है तो हम लोग जाके गोल कीपिंग कर रहे हैं, नहीं, ठीक है। जो विनिंग प्रोबेबिलिटी है उसको आप लोग चेंज नहीं कर सकते हो। लेकिन जो चीज़ चेंज हुआ है, पच्चीस पैसे का टीम आप लोगों को चालीस पैसे में मिल रहा है, जो आपका सिलेक्शन था आपको उसी सिलेक्शन पे अपना अमाउंट बुक कर लेना है। यहाँ पे अगर आप लोग हज़ार खेलते हो तो आपको मिलेंगे चौदह सौ। मतलब ये जो कलवा था, कलवा जहाँ पे ढाई सौ रुपये का profit बना रहा है, वहाँ पे आप चार सौ रुपये का profit बना रहे हो। कलवा, कलवा अगर एट्टी परसेंट मैच में पैसे लगा के सो जाता है तो हो सकता है उसका profit हो, हो सकता है उसका लॉस भी। उसका दोनों चांसेस है, profit भी हो सकता है, लॉस भी हो सकता है। लेकिन अगर आप सेम टीम को कलवा से ज़्यादा ऑड्स में पकड़ लेते हो, पकड़ने में, ट्रेड करने में अगर आप सक्सेसफुल होते हो तो आप लोगों की गारंटी है कि आप लोग उससे ज़्यादा profit बनाओगे अगर आप लोग ट्रेड करते हो। अगर ट्रेड नहीं करते हो तो आप लोगों का लॉस थोड़ी ना है, no profit no loss, match छोड़ दो। लेकिन अगर आप लोग सक्सेसफुली ट्रेड कर जाते हो तो आपको चार सौ रुपये का profit मिल रहा है। विनिंग प्रोबेबिलिटी अभी भी वही है। अब आप एक चीज़ कैलकुलेट कर लीजिए खुद से, दस में से दस में से दस में से आठ मैच विन होता है, ठीक है। आठ मैच कलुआ का भी विन होता है जो मुझे फॉलो करके सो जाता है, और आठ मैच आपका भी विन होता है जिसमें आप लोग सक्सेसफुली ट्रेड करते हो, ठीक है। कलुआ, ये जो कलुआ था, कलुआ 1.25 ऑड्स में खेल रहा है, eight into one point two five, ठीक है, eight into one point two five. और आप वही टीम जो कलुआ वन पॉइंट टू फाइव पच्चीस पैसे का टीम है, उसी को आप लोग चालीस पैसे में ख़रीदते हो।
कॉमन सेंस, किसका profit ज़्यादा होएगा, कलवा का या आपका? आपका। क्यों? क्योंकि कलवा ने मेरा पहला जो वीडियो का पार्ट था जहाँ पे मैंने नॉलेज दिया, नॉलेज ले लिया लेकिन टाइम नहीं दिया। ऐसा कौन सा बिजनेस है जहाँ पे आपको सिर्फ नॉलेज के बेसिस पे आप लोग पैसे कमाते हो? ऐसा कौन सा जॉब है जहाँ पे आप लोगों को सिर्फ नॉलेज के बेसिस पे कि हाँ भाई आ, तू तो ग्रेजुएट है, मैं तुझे अपने कंपनी का सीईओ बना देता हूँ, तू घर पे बैठा रहेगा, मैं पैसे पहुँचा दूंगा। नहीं होता है ना, टाइम देना पड़ता है। आप लोगों को अगर किसी कंपनी का सीईओ भी बनाया जाता है तो भी आप लोगों को टाइम देना पड़ता है, आप लोगों को मेहनत करना पड़ता है। तो अगर आप लोग टाइम देते हो तो ही आपका profit होगा, नहीं तो आपका profit नहीं होगा। समझ आया? समझ आया? नोट करो जल्दी या फिर स्क्रीनशॉट ले लो। वेल, अब बहुत सारे लोग कहते हैं कि सर हम आपके टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन नहीं है क्योंकि हम लोग टेलीग्राम नहीं चलाते हैं या फिर हम लोगों को टेलीग्राम के बारे में उतना आइडिया नहीं है। ठीक है, तो टेलीग्राम एक ऐप है, व्हाट्सएप के जैसा ही है। मैं व्हाट्सएप नहीं करता हूँ, टेलीग्राम करता हूँ। ठीक है, अगर आप लोग चाहो तो आप लोग मेरे टिप्स को फॉलो करके उस पर ट्रेड कर सकते हो। अगर आपको खुद से ट्रेड करना है तो मैं दो चार बातें बता देता हूँ कि मैंने जो आपको नॉलेज दिया है उसको आपको अप्लाई कहाँ पे करना है, क्योंकि मैं भाषण दे के निकल जाऊँगा तो आपको सब कुछ समझ नहीं आएगा। मैं आपको प्रैक्टिकली समझाता हूँ कि आप लोगों को कहाँ पे इस चीज़ को अप्लाई करना है ताकि आप लोग profit बना पाओ। ठीक है, तो इसका एप्लीकेशन कुछ इस प्रकार है कि एम ठीक है, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. All right, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. फटाफट से इस चीज़ को नोट डाउन कर लीजिए। अगर आप लोगों को sports trading करना है तो इन्हीं पाँच दिन में आप लोगों को करना है। इन दो दिन में, ये जो दो दिन है यहाँ पे आप लोगों को ट्रेड नहीं करना है। अब क्यों क्यों मैं बोल रहा हूँ ये चीज़ आप लोगों को समझ नहीं आएगा। अगर मैं ये समझाने बैठ गया तो ये जो वीडियो है ये और एक घंटे का हो जाएगा।
मैं नहीं चाहता हूँ कि इस चीज़ को मैं इस पर्टिकुलर वीडियो में इंक्लूड करूँ। इस चीज़ को अगर हो सके तो मैं दूसरे वीडियो में कभी आप लोगों को समझा दूंगा। बस आप ये चीज़ समझ लीजिए कि इन पाँच दिन में आप लोगों को स्पोर्ट्स ट्रेड करना है, इन दो दिन में आप लोगों को नहीं करना है। एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, पाँच साल के एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, इन दोनों दिन को छोड़ के आप लोगों को स्पोर्ट्स ट्रेड करना है। और क्या है और कहाँ अप्लाई कर सकते हैं, कहाँ अप्लाई नहीं कर सकते, ठीक है। मैं आप लोगों को दो चीज़ें बताता हूँ। मैच दो प्रकार के होते हैं, एक होता है इंटरनेशनल और एक होता है डोमेस्टिक, ठीक है। एक होता है इंटरनेशनल। ये जो इंटरनेशनल लीग्स होते हैं, डोमेस्टिक लीग्स होते हैं, पहले तो होते क्या है इंटरनेशनल लीग्स, ये वो लीग्स होते हैं जो कि बड़े-बड़े लीग्स होते हैं, ठीक है। मैं अगर सिंपल भाषा में आप लोगों को बताऊँ, बड़े और छोटे, बड़े और छोटे, बड़े और छोटे, ठीक है। इंटरनेशनल इंटरनेशनल में आप लोगों के वो मैचेस आ गए like Spain La Liga, UEFA Champions League या फिर आईसीसी वर्ल्ड कप, ठीक है। डोमेस्टिक में आप लोगों के कौन से मैचेस आ गए, लाइक महाराष्ट्र और मुंबई, ठीक है, या फिर आगे आपका जो तुर्की टीएफएफ लीग होता है, वैसे मैचेस जो छोटे मैचेस होते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को कोशिश करना है जो डोमेस्टिक मैचेस है, डोमेस्टिक मैचेस, डोमेस्टिक मैचेस में आप लोगों के ज़्यादा से ज़्यादा कंसंट्रेशन, आप लोगों का फोकस ज़्यादा से ज़्यादा डोमेस्टिक मैच में रहना चाहिए, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग, अगर सौ लोग हैं, मैं मान लेता हूँ कि सौ लोग हैं, सौ लोग में से नाइन्टी, नाइन्टी नाइन परसेंट लोग इंटरनेशनल मैचेस खेलते हैं, एक परसेंट बंदा डोमेस्टिक लीग्स खेलता है, ठीक है। जो बुकिंग वेबसाइट्स है, जो स्पोर्ट्स बुकीज है, अगर 99% लोग यहाँ पे खेल रहे हैं, इंटरनेशनल लीग्स अगर खेल रहे हैं, तो उनका ध्यान भी ज़्यादातर टाइम यहाँ पे रहेगा, यहाँ पे नहीं रहेगा। तो यहाँ पे जो ऑड्स, यहाँ पे जो ऑड्स है वो ज़्यादा मैनिपुलेटेड रहते हैं, ठीक है, इंटरनेशनल मैचेस में, इंटरनेशनल जितने भी लीग्स होते हैं, यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा स्पोर्ट्स बुकिंग कंपनीज जितने भी होते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा इनके ऑड्स को मैनिपुलेट करते हैं। तो यहाँ पे अगर आप लोग सक्सेसफुली ट्रेड कर भी लेते हो, आप लोगों की एक्यूरेसी कम हो जाएगी। यहाँ पे जहाँ पे आप लोगों को साठ परसेंट की एक्यूरेसी मिलेगी, यहाँ पे आप लोगों को नाइन्टी, एट्टी फाइव परसेंट की एक्यूरेसी मिलेगी।
तो आप लोगों का फोकस ज़्यादा से ज़्यादा टाइम डोमेस्टिक मैचेस पे, मैं फिर से बता देता हूँ आप लोगों को, जैसे international matches, India versus Pakistan का मैच हो रहा है, या फिर आईपीएल हो रहा है, ठीक है, या फिर बीपीएल हो रहा है। डोमेस्टिक जो छोटे-छोटे लाइक इंट्रा स्कूल, ठीक है, आप लोगों को ऑनलाइन बुकिंग वेबसाइट में ऐसे भी मैचेस मिलते होंगे, लाइक तुर्की टीएफएफ लीग, ठीक है, या फिर यूएफा नेशंस लीग जो होता है, यूएफा नेशंस लीग यहाँ पे आ गया, यूएफा कॉन्फ्रेंस लीग आप यहाँ पे ले सकते हो, ठीक है। डोमेस्टिक का मतलब ये नहीं है कि आप आ, सब घरेलू मैचेस को ढूंढ लो। डोमेस्टिक मैचेस का मतलब मैं आप लोगों को ये समझाने चाह रहा हूँ कि जो छोटे-छोटे मैचेस हैं जहाँ पे ज़्यादा दूर लोग नहीं खेलते हैं, उसको आप लोग इस कैटेगरी के अंडर में ले सकते हो। एंड यहाँ पे आप लोगों का फोकस ज़्यादा रहना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे आप लोग खेलोगे, यहाँ पे ऑलरेडी ऑड्स मैनिपुलेटेड रहते हैं। जो कंपनी रहती है, कंपनी कंपनी का ध्यान हमेशा यहाँ पे रहता है, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग यहीं पे खेलते हैं। तो यहाँ पे अगर आप लोग profit बनाना चाहो तो आपके लिए मुश्किल होंगे, क्योंकि जो कंपनी है, कंपनी के पास एक से एक तीस मार खान बैठे हुए हैं उनके एनालिटिक्स सेक्शन में, उनके स्टैट्स सेक्शन में, उनके ऑड्स मैनेजमेंट सेक्शन में। समझ रहे? मैं इतना कुछ कैसे जानता हूँ? क्योंकि ये जितने भी बड़े-बड़े स्पोर्ट्स बुकिंग वेबसाइट जहाँ पे आप लोग खेलते हो ना, उनके जो टॉप लेवल पे जो बैठे हुए हैं उनके साथ तक मेरा वार्तालाप होता है। तो मुझे ये सारी चीज़ें पता है, मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। तो इस चीज़ को आप लोगों को ध्यान में रखते हुए चलना है एंड डोमेस्टिक मैचेस पे आपका फोकस हमेशा रहना चाहिए।